सो चली गाईज आज हम क्या करने वाले हैं फर्स्ट ओफ ओल तो यह जो क्वेशन आपके सामने लिखे हैं कन्वर्जन के यह क्वेशन हम लोग करेंगे और उसके बाद फिजिकल प्रॉपर्टीज अगर यह समय से खतम होगे तो यहाँ पर पासे सर wichtig आफके सिर्य से सामने घ्रकष या तो फिर प्रॉपर्टी आइब 혼सल नगर करेंगे ठीक है यह most important है star लगा देता हूं यहाँ पर या फिर आप यहाँ पर एन्हाइड्रस एन्हाइड्रस chromium ठीक है oxide भी इस्तमाल कर सकते हो CRO3 तो यह तीनों है और अगर मैं आपको specially बोलता हूं यह question आ चुका है PCC PDC most appropriate reagent है ठीक है तो यहाँ पर यह चीज जान रखेगा यह बहुत important है और इसी के तुरू होगा तो इन में से कोई पी answer आप यहाँ पर लिख सकते हो यह conversion करना है reagent पूछा कौन सा इस्तमाल होगा सबको clear है चलिए दूसरा सवाल केता है cyclohexanol ठीक है उसको convert करना है cyclohexan अब आप देखें आप क्या कर रहे हो cyclohexanol का मतलब हो गया आपके पास यह compound है ठीक है बीच में ring नहीं है all का मतलब यहाँ पर OH group है इसको आप convert कर देना चाहते हो cyclohexanon के अंदर मतलब यही है और यहाँ पर double bond oxygen है आ रहा है सबको समझ में इसको इसमें convert करना है यानि कि आपने क्या किया alcohol जो के 2 degree है यह 2 degree alcohol है उसको convert करना आपको cyclohexanon यानि की ketone के अंदर convert करना है यह काम आप कैसे करोगे oxidation ही तो कर रहे हूं क्योंकि hydrogen का removal है तो 2 degree का oxidation से ketone बनता है कोई भी ले लो उससे कोई फरक नहीं पड़ता है यहाँ पर क्यमेन 4 भी ले सकते थे ठीक ह यह acidic medium में ही होता है तो आप इतमें से कुछ भी ले लो oxidation होना है सीधे इसमे convert हो जाएगा असान है आप इसमें और भी reagent मैंने आपको लिखवा रखे है वो भी ले सकते थे ठीक है चलो oxidizing reagent लेने आपको सीधे इसमे convert हो जाएगा तीसरा सवाल देखे क्या कहता है पैरा फ् पोजिशन पर आपने फ्लोरीन लगा रखा है और वो है टॉल्यूवीन यह लिजिए थी अब इसको आप convert किसमें कर रहे हो यह तो एजडीजी है नीचे फ्लोरीन तो लगा ही हुआ है अब इसको सी एचो में convert कर रहे हो अब देखो यहाँ पर आप बेंजीन निंग पे देबलो हमें convert नहीं हुआ है पार्शल oxidation कर रहे हो तो इसके लिए इटाड reaction famous है आप यहाँ पर क्रोमाइल क्लॉराइड का इस्तमाल कर सकते हैं देखिए पहला क्या इस्तमाल कर सकते हो CRO2Cl2 ठीक है क्रोमाइल क्लॉराइड उसका question भी नीचे दिया है वो देखो और साथ ही में CH3O plus यह चाहिए आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते हो या फिर आप यहाँ पर एक और चीज़ इस्तमाल कर सकते हो कौन सी CRO3 plus acid anhydride CH3 CO whole twice O मैंने आपको कहा था इटार्ड reaction के साथ करवाया था मिलती जुलती reaction है तो आप यह इस्तमाल कर लो चाहिए यह मैं लिख देता हूँ या तो आप यह यूज़ कर सकते हो या आप यह यूज़ कर सकते हो दोनों case में same answer आएगा ठीक है मैंने circle कर दिया है य कली वीडियो upload करिए जाके देखिए उसके mechanism को आपको मालूम बढ़ जाएगा तो यहाँ पर आप क्या कर रहे हो CH3 का partial oxidation करा रहे हो और CHO में convert कर रहे हो इसके लिए आप इसको भी कर सकते हो इसको भी कर सकते हो अब जलते हैं आगे आगे देखिए यहाँ पर क्या लिखा है आता है सबको समझ में इथनायल में convert करना चाहते हो यहाँ पर इसका conversion इसमें देखो यहाँ भी carbon दोई है वहाँ भी carbon दोई है इथे इसको यह बोलते है इथे नाइट्राइल और इस वन इस इथनायल यह काम कैसे करोगे यह काम आप दो से कर सकते हो Stephen's reaction भी इस्तबल कर सकते हो जो आपकी मर्जी तो यहाँ पर लिख सकते हो डाइबल एच ठीक है डाइबल एच यह काफी फेमेस है जो कि यही काम करता है क्लीर हो गया सो यहाँ पर Stephen's reaction भी इस्तमाल कर सकते हो जिसकी वीडियो में बना चुका हूं सो Stephen's reaction भी यहाँ पर इस्तमाल हो सकती है तो उसको लोगा क्लीर होता है सब लोगों को यानि कि SNCL2 का इस्तमाल होगा यह ध्यान रखीगा प्लस HCL का इस्तमाल होगा इसको Stephen's reaction कहते हैं दोनों में से कुछ भी इस्तमाल कर सकते हैं क्लीर होता है चलो तो यहाँ पर इसके भी दो आंसर है अब हम चलते हैं आगे यहाँ पर तो पूछे थे इन सवालों के अंदर वहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है सब कुछ लिखके तो देखिए जो पहला reaction है वो क्या है यहाँ पर क्लोरीन जाएगा अपनी लेक्टोन लेके किसके साथ ALCL3 के साथ जो कि Lewis acid है तो पीछे क्या बन जाएगा यह आपके पास इलेक्ट करेगा basically benzene rink पर जाएगा क्योंकि benzene rink पर उसको electron दिखाई दे रहे तो आपके पास क्या बनेगा straightforward यहाँ पर acetophenone sorry प्रॉपियो प्रमकर काफिया लेक्षिसांट AWI तो इसको वोलेंगे प्रपियों फिनोन यह लेज़े यहे बहुत आसान है काफिभार कर चुके 11 स्चवर बाए भी था उसके बाद नीचे देखिए नीचे वाली chemical reaction में अगेन आप acyl chloride का इस्तमाल कर रहे हो CD और R2 अभी याद करो मैंने reaction करवाया था यह R2 CD है अब कुछ नहीं करना है आपको यहाँ पर 2 unit लिए CH3 COCl की यह जो CL आपको दिख रहा है वो हटेगा उसकी जगा R लेगा क्योंकि इस पर partial positive होता है और इस पर partial negative होता है इसी तरह से यह chlorine पर partial negative होता है और आपको यह carbon दिखाए दे रहा है इस oxygen को नीचे ले लेता हूँ इस तरह से है कुछ है ठीक है ओपर दिख रहा है आपको sil chloride यही structure है तो इस पर partial positive होता है और इस पर partial negative बस positive को negative के साथ पहुंचा दो कुछ नहीं है इसके अंदर तो फाइल लिए दिखे C6H5 CH2 यह पूरी unit है R यह जुड़ जाएगी इस carbon के साथ तो क्या बनेगा दो unit है आपको बनेगी CH3 C double bond O और उसके बाद यह पूरी unit जुड़ जाएगी उसके साथ ठीक है और यहाँ पर क्या लिखूंगा that is CS2 and then C6H5 यह लिजे अब इससे आसान क्या होएगा यह पूरा जो R है basically यह जो दिखाई दे रहा है यह पूरी unit मैंने इस carbon के साथ जोड़ी chlorine हटाके और यह मैंने कल की वीडियो में ही करवा ही है कल evening में वीडियो अपलोड हुआ है उसको ध्यान से चेक करना ठीक है अब हम चलते हैं आगे finally देखी एलकाइन दे रखा है HG plus 2 दे रखा है और H2SO4 दे रखा है अब यह तो बहुत ही असान है इसमें क्या करना है water का addition करना है और water का addition मैंने आप से कहा था कि water का addition होता है Markovnikov rule से उसके बाद यहाँ पर totomerism होता है इसमें क्या खास बात है सिर्फ इथाइन ऐसी होती है जो कि L-D-E-D-D- इसके लावा जितनी भी alkyne है ठीक है वो सारे के सारे ketone देगी यहाँ पर ketone मिलेगा आपको straight forward main बात यह है अब सबसे पहले water का addition करेंगे तो देखो water में क्या होता है water का indirect addition है यह H plus है और यह OH minus है negative बाला part वहाँ जाएगा जो number of hydrogen कम है इन दोनों भी number of hydrogen कम का है यह तो इसका मतलब एक bond टूटेगा यहाँ पर OH group लगेगा ठीक है और यहाँ पर क्या देना है आपको H सही है यहाँ दिखा रहा हो सीधे ही यह देखो एक bond टूटेगा इसके साथ OH और इसके साथ H लग जाएगा लग जाएगा उसके बाद टूटोमरीजम होगा टूटोमरीजम में क्या होएगा यह पाई bond के लेक्टोन इदर शिफ्ट होगे सही है और यह hydrogen इसके साथ चला जाएगा clear होता है तो टूटोमराईज होगे क्या बनेगा किटोन तो क्या बनेगा तीन कार्बन का केटोन बनाओ ऐसे टोन होता है क्योंकि हम यहाँ पढ़ चुके है कि सिर्फ इथाइन ऐसी होती है इनकी ऐसे टाइलीन ऐसा है जो कि LD8 बनाएगा उसके अलावा तो सब केटोन बनाएगे तो यहाँ तीन कार्बन दिख रहे है तीन कार्बन का केटोन कोन सा होता है ऐसे टोन वो लिख दिया अब लास्ट यहाँ पर दिया है इटार्ड रियक्शन जिसमें यहाँ पर क्या होगा पार्शल ओक्सिडेशन होगा इस कार्बन चैन का जो बाहर है रिंग के तो यह CH3 इसको किस में कनवर्ट करना है पार्शल ओक्सिडेशन में यह लो और नीचे वाला यूनिट एएजड इस रहेगा NO2 कोई फरक नहीं पढ़ने वाला यह देखो यह इटार्ड रियक्शन में लिख देता हूँ इस इटार्ड रियक्शन यह लो यह हमने किये बहुत बढ़िया सवाल इस तरफ तो हमने देखा कि भाया रियेजेंट कौन सा होगा और इस तरफ हमने देखा कि प्रड़क्ट क्या होगा इन क्वेशन को ध्यान से आप लिख लो नोट डाउन कर लो मैं आपको यहाँ पर दो क्वेशन और कराता हूँ उसके बाद हम लोग फिजिकल प्रॉपटी की तरफ चलेंगे तो देहां से उसको देखो वो दोनो क्वेशन कौन से है यह दो क्वेशन मैंने आपके सामने लिखे हैं पहला सवाल है अलाइल अलकोहल से आपको क्या बनाना है प्रॉप इन एल तो पहले मैं फॉर्मले लिख देता हूँ फिर आपको रिएजन बताना है अलाइल अलकोहल क्या होता है देखिए अलाइल ग्रूप होता है CH2 डबल पॉन CH उसके बाद यहाँ पर होगा CH2 ठिके और यहाँ पर लगा होगा ओष इसको अलाइल इलकोहल क्यों कहते है इस को अलाइल ग्रूप ठिके है जसमें यह कारभन क्या है SP3 हाइब ऑड़ाइस है जबके उसके साथ वाला कारभन SP2 हबड़ाइस इसको अलाइल ग्रूप कहते है इस Allyl Alcohol को आपको Convert करना है किसके अंदर जरा चेक करो Prop In L ठीक है So Prop In L का मतलब जरा समझे यहाँ पर यह देखी कितने कार्बन है एक दो तीनी कार्बन है तो Prop In L में Convert करना है ठीक है So यहाँ पर CH2 Double Bond CH उसके बाद यहाँ पर इसको CHO में Convert करना है CHO में तो आप जरा चेक करो यह 1 Degree Alcohol ही है 1 Degree Alcohol को आपको सीधे किस में Convert करना है 1 Degree Alcohol को LD Height के अंदर तो कैसे करोगे तो सवाल तो सेम ही है यहाँ पर किसको यूज करो यहाँ फिर आप PCC को यहाँ फिर आप PDC को क्योंकि आप 1 Degree को LD Height में डालना चाहते हो तो पार्शल ओक्सिडेशन होगा और अगेन अगर आपको पार्शल ओक्सिडेशन करवाना है किसका 1 Degree Alcohol का तो PCC और PDC इस्तमल करते हो बहुत आसान है जरा चेक करो आपके सामने आंसर है अब अगला सवाल कहता है ब्यूट इन ब्यूट टू इन को कनवर्ट करना है इथ इन एल को तो यहाँ पर जरा द्यांसिस को चेक करें ब्यूट टू इन कैसे लिखो गे देखिए दो नमबर पर इन है तो यहाँ पर देखिए CH3 उसके बाद CH double bond CH and then CH3 यही हुआ ब्यूट इन ब्यूट टू इन दिखाई दे रहा है सब लोगों को इसको आप कनवर्ट करना चाहते हो इथिनेल के अंदर यानि की CH3 ठीक है CHO यही होता है CH3 CHO को हम लोग क्या बोलते है इथिनेल ख्लीर हो गया अब यहां से वहां का conversion कैसे होगा जरा सोचो यहां पर 4 carbon से 2 carbon की तरफ जारो इसका मतलब यह पूरा ही bond तोड़ना है आपको और पूरा bond तोड़के बस इसको oxygen देना तो एक काम कौन करता था याद करो short trick बताए थी ozonalysis याद हो गया सो यहां पर reductive ozonalysis करना यानि कि O3 प्लस यहां पर zinc प्लस water इस्तमाल करना है याद करो यह सारी चीज़े करवाई हुई है अब देखो CS3, CHO, CS3, CHO दिखाए देर है CS3, CHO, CS3, CHO इसकी 2 unit मिलेंगी आपको और यह reductive ozonalysis से possible है आपको answer मिल गया तो यह wonderful दो question और हुए गाइस अब हम चलेंगे physical property की तरफ तिल देन फड़ा फड़िस का screenshot लो इसके बाद वीडियो continue रहेगा ले लीजे